यह प्रस्तुति आदरणीय पूजनीय अग्रहरि नागराज जी द्वारा अनुसंधानित Aarogya shatak पर आधारित है। नमक का इस्तेमाल। बिच्छू के काटने पर जिस भाग दायां या बायां में काटा है, उसके विपरीत भाग के कान में नमक घोल छानकर दो चार बूंद डालना चाहिए। अधिकाधिक पतली टट्टी होने पर जिसके कारण पानी की कमी हो जाए तो कमजोरी घिरने की स्थिति में एक पाव पानी, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच शक्कर मिलाकर छानकर पीना चाहिए। यह हैजा में भी लाभदायक है। दर्द की जगह में जो चमड़ा खुला हो, नमक की पोटली बांधकर तवा में गरम कर दर्द की जगह में सेकने से आराम मिलता है। काली मिर्च का उपयोग। गले में सूजन, गले में अटकी जैसा लगने की स्थिति में एक ग्राम काली मिर्च का चूर्ण, चार ग्राम शक्कर या नमक दोनों को मुंह में रखकर चूसने से लाभ होता है। जिस आदमी को शरीर में गर्मी गर्मी जैसा लगता हो, पाँच से दस काली मिर्च महीन पीसकर या खा लेवे, ऊपर से खूब ठंडा पानी पीवे। मस्से के ऊपर काली मिर्च को ठंडे जल में पीसकर लगाने से लाभ होता है। खांसी आने पर दस काली मिर्च, दस तुलसी के पत्ते एक गिलास जल में पकावें। जब तीन चार चम्मच रह जावे उतार लेवे। उसमें शहद मिलाकर चाटें अथवा पकते समय में बीस ग्राम गुड़ डालकर पकावे। इसे धीरे धीरे चाटने पर कफ खांसी दूर होती है। ग्यारह काली मिर्च, अरंडूसे की पत्ती पाँच, पान एक पत्ती, तुलसी की ग्यारह पत्ती, एक लौंग, एक इलायची, इन सबको डेढ़ पाव पानी में पकावें। इसमें इसमें पचास ग्राम गुड़ डालकर जब एक कप रह जावे उतार लेवे। एक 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 चम्मच खाने पर खांसी कफ दोनों दूर होती है। चावल का माड़ पसिया। प्रदर रोग धात होने पर माड़ को ठंडा करके एक गिलास लेकर उसमें बीस ग्राम प्याज के कतरे डाल दे, इसे पीने से लाभ होता है। प्याज प्याज के रस में शक्कर मिलाकर पीने से प्रदर रोग में लाभ होता है। लाल मिर्च कुत्ता, बिल्ली, चूहा आदि किसी के भी काटने पर लाल मिर्च को पीसकर टिकिया बनाकर बांध देने से थोड़ी देर में लाभ होता है। घी नाक सूख सूखता हो, श्वास लेने में तकलीफ होती हो, कफ भर गया हो, इस स्थिति में घी को नाक से सुड़कने पर लाभ होता है। घी के अभाव में सरसों का तेल सुड़कने से भी लाभ होता है। मट्ठा मही मट्ठा में हर्रा बहेरा आंवला तथा संभाग काली मिर्च चूर्ण मिलाकर पीना पीने से पेट दर्द गोला में भी आराम मिलता है और बारंबार पीने से पेट साफ होकर कब्ज दूर होते हैं। पानी सुबह ताज़ा जल अधिकाधिक पीने से मल मूत्र साफ होता है। अलसी किसी कैसा भी फोड़ा हो उसके पाक के लिए अलसी को पीसकर पीना में पानी में पानी में ले पका ले। उसे लेप लगाकर पानी या अरंडी के पत्तों को बाँध देवे। जल्द से जल्द पका पक जाता है। अतिमूत्र बहुमूत्र मूत्र अधिक होने पर चने की भूसी को महीन पीसकर एक एक तोला जल से लेवे। अधिक प्यास लगने पर हल्दी चूर्ण आधा चम्मच शक्कर के साथ धीरे धीरे खाकर ऊपर खाकर ऊपर से ठंडा जल पीवे, लाभ होगा। भुना हुआ हल्दी चूर्ण आधा चम्मच प्रतिदिन नित्य खाने से पुराना जुकाम में लाभ होता है। सर्दी जुकाम में दूध में हल्दी डालकर पीने से लाभ होता है। सर्प काटने पर सर्प के काटे स्थान पर थोड़ा ऊपर कड़ा पट्टी बाँध देवे। पीपल के पत्ते पत्ते को डंठल के तरफ से पकड़कर दोनों कान में सावधानी से अंदर रखें। जब तक पत्ते अंदर की ओर खींचते हो, पत्ते को बदल बदल कर यह क्रम करते रहें और पास ही किसी चिकित्सालय में ले जाने का प्रयत्न करें। सिर के बाल गिरने पर आंवले को भिगाकर उससे सिर धोवे, लाभ होगा। सिर के बाल झड़ने पर अंडे को फोड़कर बालों में लगावे। जब सूख जाए स्नान करें, बाल का गिरना रुक जाता है। यह बारंबार करें। सिर के बाल झड़ने पर बादाम गिरी को त्रिफला या गुलाब जल में भिगो दे। दूसरे दिन सवेरे चिकने पत्थर पर घिसे। जब मक्खन जैसा हो जाए उस स्थिति में उसे स्नान के पश्चात बालों की जड़ों में लगाने से बाल का झड़ना रुक जाता है। साथ ही साथ बालों की सुंदरता बढ़ती है। सिर के बाल काले करने के लिए भृंगराज शरद ऋतु में निकालकर सुखाकर चूर्ण बना लें। उसके सोलहवां भाग काली मिर्च महीन चूर्ण मिला लें। रोज एक तोला खावे, ऊपर से जल पिए, एक वर्ष पश्चात लाभ होगा। मुख में छाले हो जाने पर गुलाबी गुलाब के पुष्प पीसकर मुँह के छाले में लगन, लगाने से लाभ होता है। मुख में छाले हो जाने पर गेंदे के पत्ते को पीसकर मुख में लगाने से लाभ होता है। मुख शुद्धि के लिए एक सुपारी का चूर्ण सौ ग्राम, कत्था पचास ग्राम, लौंग पाँच ग्राम पाँच ग्राम इलायची, सौंफ पचास ग्राम, काली मिर्च पाँच ग्राम, आंवला दस ग्राम, सबको सूक्ष्म चूर्ण बनाकर रख लेवे। इसे थोड़ी मात्रा में लेने से मुख की बदबू एवं शुद्धि होती है। मुँह की बदबू बदबू एवं शुद्धि होती है। यह पाचन क्रिया को भी ठीक करता है। मुँह से निकलने पर सौंफ का चूर्ण एक तोला भिगाकर दूसरे दिन सवेरे खूब पीसकर मुख में लगाने से लाभ होता है। साथ ही भीगे हुए सौंफ का पानी मिश्री मिलाकर पीना चाहिए। अगर शुष्क त्वचा त्वचा हो, मुहासे निकल, निकली हो तो गुलाबी गुलाब के फूल को महीन पीसकर मुहासे में लगावे। साथ में रोज एक गुलाबी गुलाब चबाकर खावे, लाभ होगा। ओठों के फटने पर 100 ग्राम सरसों का तेल 25 ग्राम मधुमक्खी का मोम डालकर गर्म करें। जब तेल में, जब तेल में मोम समा जावे, तब उसे नीचे उतार लेवे। छानने की आवश्यकता हो तो छान लेवे। इसे किसी शीशी में सुरक्षित रख लेवे। इसे ओंठ फटने, पैरों के फटने, त्वचा के कहीं भी फटने पर लगाने से लाभ होता है। दांत में दर्द होता हो, मसूड़े सूज जाए तो मसूड़े सूज गए हो, मसूड़ों से खून निकलता हो, उस स्थिति में बीही अमरूद के पत्तों को पानी में कूटकर उबाल उबाल लेवे। तीन चार उबाल के बाद गुनगुना रह, रहते कुल्ला करे, लाभ होगा। साथ ही सरसों के तेल, साथ ही सरसों के तेल में नमक मिलाकर लगावे। थोड़ी देर बाद पुनः कुल्ला करे, पुनः दांतों पर लगावे। इस प्रकार तीन चार बार करने से लाभ होता है। इससे दांत व मसूड़े, मसूड़ों के संपूर्ण दर्द शांत होते हैं।
दांतों को, दांतों के खोखले होने पर दांतों के अंदर लौंग तेल का छोटा फो, फोहा बनाकर दांतों के अंदर भरें। एक घंटे बाद भी अमृत के जल से कुल्ला करें, पुनः फोहा भी भरे। इस प्रकार तीन चार बार करने से दांतों में पड़े कीड़े मरने लगते हैं। कान के दर्द पर दर्द होने या पक जाने पर गेंदे के पत्ते का रस निकालकर गर्म करें। जब ठंडा, जब वह ठंडा हो जाए, उसके ऊपर के रस को दो बूंद डालें। कान के दर्द होने पर गोमा, द्रोण पुष्पी गुमा के पत्तों से रस निकालकर कान में डालने से कान का दर्द ठीक होता है। आँखों में लालिमा हो, हो जाने पर माँ का दूध बारंबार आँखों में डालना चाहिए। गाय का दूध आँखों में बारंबार डालने से आँखों की लालिमा में लाभ होता है। आँखों में पुई आना, कम दिखना, उस स्थिति में हरा बहेरा आंवला तीनों को बराबर मात्रा में नई मटकी में पाँच तोला भिगा देवे। जब चार घंटा भीग जावे तब उसमें थोड़ा सा जल लेकर बारंबार आँखों में डालें। इससे आँखों में चिपड़ा आना ठीक होता है। साथ ही आँखों की जाली कटती है एवं ज्योति बढ़ती है। आँखों में बिलौनी सलोनी होने पर पका हुआ हरा सुख हरा सुख हुआ लावे, सूखा हुआ लावे, इसे ठंड ठंडे पानी से घिसे। उस घिसे हुए उस घिसे हुए को सलोनी पर बारंबार लगाने से सलोनी ठीक हो जाती है। आँखों में फूली फूली होने की स्थिति में वट का दूध आंजना चाहिए और सवेरे जहाँ सूर्य उगता हो, उस स्थान पर दृष्टि को टिकाकर उल्टा सीधा घूम, उल्टा सीधा घूमना चाहिए। कुछ दिनों में लाभ होता है। गले का बैठ जाना, नाक का भरा भरा सा लगना, श्वास लेने में तकलीफ़ होना, इस स्थिति में अजवाइन, हल्दी, काली मिर्च समान मात्रा में एक तोला खपे हुए छेने के आग में डालना चाहिए। निकलने वाले धुएँ को सूंघना चाहिए एवं मुँह से लेना चाहिए। ऐसे तीन चार बार करने से गला व नाक ठीक हो जाता है। आधा सिर में दर्द होने पर सूर्योदय के पहले हर रविवार को शुद्ध घी से बनी हुई जलेबी अथवा शुद्ध घी से बना हुआ गेहूँ के आटे का हलवा खाना चाहिए। पहले दिन रात्रि को हलवा बनाकर रख लेवे।
उसे सूर्योदय के पहले पेट भर खावे। खाने के पश्चात नींद लेना आवश्यक है। पूरे सिर में दर्द होने पर पूरे सर में दर्द, पूरे सिर में दर्द होने पर काली मिर्च, हल्दी, अजवाइन समान भाग चूर्ण बना ले। रुई बिछाकर उत्तक चूर्ण को रख देवे। फिर रुई को रोल कर ले। उसमें हल्का धागा बाँध दे। इस बत्ती को गाय के घी में डुबा दे। घी की बनी इस बत्ती को जलावे। जब मसाला जलने लगता है, बुझा दे। इसके धुएँ को खूब सुड़क सुड़ा सुड़क कर नाक से ले। एक बार एक नाक से, दूसरे बार दूसरे नाक से। इस प्रकार से बारह बार कर, करें। तुरंत नाक में घी रखकर सुड़के। साथ ही मुँह में काली मिर्च मिर्च मिश्री मिलाकर बारंबार चूसे। ऊपर से दूध व खीर का भोजन करें। इसे एक सप्ताह करने पर लाभ हो, होगा। खाज खुजली होने पर चिरचिरा अपामार्ग के पाँचों अंग को महीन पीस लें। स्नान करने के बाद जहाँ आवश्यक हो वहाँ लगावे। खूब रगड़े। सात आठ दिन में लाभ होने लगता है। चकोरा चक्रमणि का बीज, वाकुची का बीज दोनों को महीन चूर्ण बनाकर मट्ठे में भिगाकर खाज खुजली की जगह लगावे। सूखने के पश्चात स्नान करें। सफ़ेद दाग होने पर कठुमर अष्टो उदुम्बर अष्टो उदुम्बर की एक पतली जड़ ले लावे। उसे पानी में घिसकर जहाँ पर सफ़ेद दाग हो लगाना चाहिए, इससे लाभ होता है। त्वचा के जल आ जाने पर, जले हुए स्थान पर आलू को कूट पीसकर लगाना चाहिए या शहद लगाना चाहिए। मांसपेशियों एवं संधियों में दर्द होने पर अंडे के जड़ की छाल को अलग निकालकर उसे चूर्ण बना ले। समभाग काली मिर्च और सौंठ का चूर्ण मिलाकर गुड़ के साथ एक एक तोला सुबह शाम खाने से संधियों के दर्द में आराम मिलता है। लहसुन का रस एक चम्मच एक चम्मच शहद मिलाकर कई बार चाटें, ऊपर से दूध पीवे।
कहीं भी दर्द हो आराम मिलेगा। सरसों के तेल में लहसुन और अजवाइन मिलाकर पका ले। इस तेल की मालिश करने से दर्द में आराम होता है। सौंठ का चूर्ण दो ग्राम, भुना हुआ मेथी दस ग्राम, दोनों को मिलाकर दोनों बार भोजन के पहले गरम जल से लेवे। सभी प्रकार के दर्द में लाभ करता है। छाती में दर्द हो, पसीना भी आता हो, तब अर्जुन कहवा के छाल को महीन कूट पीसकर 25 ग्राम लेवे। एक किलो पानी में पकावे। जब पकते पकते एक कप रह जावे, शक्कर मिलाकर धीरे धीरे पी ले। तीन चार बार पीने से लाभ होता है। सामान्य सर्दी होने पर दूध में हल्दी, तुलसी पत्ता, काली मिर्च, अदरक डालकर पीना चाहिए। सामान्य खांसी में काली मिर्च, सौंठ, पीपली समभाग मिलाकर आधा चम्मच की मात्रा में दो तीन बार शहद से लेना चाहिए। सामान्य खांसी होने पर पीपल का छाल एक तोला महीन पीसकर खीर बनाते समय खीर में डाल देवे, उस खीर को खावे। रोज ऐसा करें, लाभ होगा। श्वास होने पर दमा, कच्चा अड़ूसा बीस ग्राम, मुलहटी मधुयष्टि पाँच ग्राम, पीपल का छाल बीस ग्राम, हरा पाँच ग्राम, गुड़ पचास ग्राम, सबको डेढ़ किलो पानी में पकावे। पकते पकते अवलेह जैसा होने पर उतार लेवे। गुनगुना रह, रहते एक एक चम्मच बारंबार खाते रहें। यह क्रम दमा के कम दमा के कम होने तक जारी रखें। इस प्रकार प्रतिदिन एक दो बार करें। यकृत लीवर के बढ़ जाने, भूख न लगने या यकृत संबंधी कोई भी विकार होने पर चिरचिरा अपामार्ग का रस और पुनर्वा पुनर्नवा पत्थर चट्टा का रस आधा आधा तोला मिलाकर दिन में दो तीन बार चटावे। इससे बच्चे बच्चों की सफ़ेदी टट्टी, दाने जैसी टट्टी, ज़्यादा टट्टी होने आदि स्थिति में विशेष लाभ होता है। पीलिया की हो जाने पर भुई आंवला को सुखाकर चूर्ण बना ले। दो ग्राम की मात्रा में मूली के रस के साथ तीन दिन सेवन करें, पीलिया में लाभ होता है। मूली के अंदर चीरा लगाकर मिश्री के टुकड़े भर दें। दूसरे दिन सवेरे मूली को खाने से पीलिया में लाभ होता है।
इसे तीन दिन करना चाहिए। पराजित हर सिंगार की जड़ का छाल का चूर्ण बनाकर रख ले। चूने चूने के ऊपर की निथरी हुई पानी एक तोला एक तोला मिश्री, एक तोला चूर्ण मिलाकर पीने से पीलिया में लाभ होता है। ऐसा तीन दिन करे। पेट में जलन हो, पेट में दर्द हो, भूख न लगती हो, उस स्थिति में भुना हुआ हरा बहेरा आंवला प्रत्येक पचास पचास ग्राम पचास पचास ग्राम भुना हुआ अजवाइन दस ग्राम सौंठ गरम राख से भुना हुआ पच्चीस ग्राम जीरा भुना हुआ पचास ग्राम इन सबको महीन चूर्ण बनाकर रख लेवे। पेट में जलन रहने पर पाँच ग्राम चूर्ण दस ग्राम शक्कर मिलाकर लेवे। ऊपर से ठंडा दूध पीवे। अगर पेट में जलन न हो उस स्थिति में एवं पेट में दर्द हो तब शक्कर के जगह सेंधा नमक दो ग्राम पाँच ग्राम चूर्ण मिलाकर लेवे। ऊपर से गर्म जल पीवे, पेट दर्द में आराम मिलेगा। खट्टी डकार आने पर आंवला, धनिया, जीरा भुना हुआ तीनों समभाग लेकर महीन चूर्ण बना दे ले। एक एक चम्मच की मात्रा से आधा आधा चम्मच शक्कर मिलाकर सुबह शाम भोजन के पश्चात लेवे। ऊपर से ठंडा जल पीना चाहिए। पेट में वायु गोला गुल्म होने पर चूने के जल 400 ग्राम लेकर बाटल में भर लेवे। उस बाटल में सेंधा नमक 20 ग्राम, सुहागा का फूल 10 ग्राम दोनों को डाल देवे। उसे पाँच दस ग्राम दिन धूप पाँच दस दिन पाँच पाँच दस ग्राम बनाकर दिन पाँच दस दिन धूप दिखावे। धूप दिखाते समय हिला देना चाहिए। ऊपर निथरा हुए पानी दो तीन दिन तोला पीना चाहिए। इससे संपूर्ण प्रकार का वायु गोला ठीक होता है। नींबू का रस एक बाटल में भरकर उसमें पाँचों प्रकार के नमक दस दस ग्राम, फिटकरी पाँच ग्राम, सुहागा का फूल पाँच ग्राम, जवाखर जवाखार पाँच ग्राम डाल देवे। भले प्रकार से घुल जाए तब धूप में रखें। ऊपर में थिरा हुआ जल नि, निकाल दे छान देवे। पुनः बाटल में भरकर धूप में रखें पुनः छान देवे। इस प्रकार तीन चार बार करने से रस स्वच्छ हो जाता है।
इसे एक दो तोला पीना चाहिए। इसमें संपूर्ण प्रकार के वायुगोला में लाभ होता है। कब्ज हो जाना, हो जाने पर अजवाइन भुना हुआ सौ ग्राम, सौंठ भुना हुआ पचास ग्राम, हींग भुना हुआ दस ग्राम, हर्रा बहेरा आंवला भुना हुआ पचास पचास ग्राम, पाँचों नमक पच्चीस पच्चीस ग्राम, इन सबको महीन चूर्ण बनाकर रख लें। इसे दिन में दो तीन बार आधा आधा चम्मच लेकर गर्म पानी में दो तीन बार, दो तीन दो तीन दिन, गर्म पानी से दो तीन दिन में लाभ होता है। पेट अपने आप साफ हो, होने लगता है एवं कब्ज दूर हो हो जाती है। आंत्र के सूजन सूजन जाने, सूज जाने पर अजवाइन पचास ग्राम डेढ़ किलो पानी में पकावें। जब पकते पकते एक कप पानी बचे, उतार कर गुनगुना कर रात्रि में पीवे। सफ़ेद आव प्रवाहिका होने पर मेथी एक तोला, दही दो तोला मिलाकर देने से लाभ हो, होता है। यह आव रुकते तक लेना चाहिए। रक्त आव प्रवाहिका हो जाने पर जामुन के छाल का रस एक तोला हो और एक तोला शहद मिलाकर चाटें। यथासंभव एक बार में ही ठीक होगा, फिर भी ठीक न हो तो दोबारा देवें। ऐसे तीन बार की ही आवश्यकता पड़ेगी। अतिसार पतली टट्टी हो, होने पर कच्चे बेल के का भुरका बनाकर उसके गुद्दा उसके गुद्दा को एक दो तोला शक्कर के साथ खाने से अतिसार में लाभ होता है। समय पर आम की गुठली को इकट्ठा करके रख लें। आवश्यकता पड़ने पर इसके भीतर की गिरी निकालकर पीसकर शक्कर के साथ खावें। ऊपर से मट्ठा पीवें। खिचड़ी का पथ्य करें, प्रवाहिका ठीक होगा। वृक्क किडनी की तकलीफ होने पर जैसे मूत्र की कमी, पेशाब में जलन आदि स्थिति में केले के पेड़ के बीच में कांड की सब्जी बनाकर, केले के पेड़ के बीच में कांड की सब्जी बनाकर खाना चाहिए। केले के अंदर के डंडे का रस एक दो तोला गरम करके ठंडा होने पर पीने से मूत्र संबंधित तकलीफ दूर में लाभ होता है। मूत्र संबंधित तकलीफ में होने पर कमल, ककड़ी, ढेंस की सब्ज़ी खाना चाहिए। मूत्र की मात्रा कम होने पर पुनर्नवा पत्थर चट्टा की भाजी की सब्ज़ी खाना चाहिए। मूत्र न उतरे उस स्थिति में एक गीली पट्टी बनाकर पट्टी के ऊपर कलमी सोरा एक तोला रख दें। पट्टी को मोड़कर नाभि के नीचे रखें। पेशाब थोड़ी देर में उतर आएगा। पथरी होने पर अजूबा पर्णबीज की चटनी एक से दो तोला, थोड़ा जीरा, काली मिर्च, सेंधा नमक मिलाकर रोज खावें। पथरी गलकर गिरने लगता है। माहवारी कष्ट के साथ हो, होने पर घी घी कुमारी, घृत कुमारी, ग्वार पट ग्वारपाठा की सब्ज़ी खानी चाहिए। घृत कुमारी का रस आटे में सानकर रोटी बनाकर खाने से माहवारी बिना कष्ट के आसानी से होता है। माहवारी कष्ट के साथ एवं कम होने पर बाँस की पत्ती, कपास की डोंडी, घृतकुमारी सभी बीस बीस ग्राम लौंग पाँच सबको दो किलो पानी में पका ले। जब एक कप बचे गुड़ मिलाकर पीने से माहवारी ठीक होती है। माहवारी अधिकाधिक होने पर जवा कुसुम गुड़हल के फूल को पीस लेवें। उसमें दो ग्राम कत्था मिलाकर एक तोला की मात्रा में खावें। तीन तीन बार रखें। तीन बार खाने से लाभ होता है। इसमें तीन भुना हुआ लौंग मिलाकर लेने से विशेष लाभ होता है। कांच निकलने पर गेंदे के पत्तियों को कूट पीसकर टिकिया बना लेवे। इसे गुद्दा में रखकर लंगोट बाँध देवे और साथ में मुलायम सुपारी को कूट पीसकर चूर्ण पाँच ग्राम की मात्रा में जल से सेवन करें। गुदपाक होने पर स्वमूत्र की पट्टी बारंबार बारंबार करने से लाभ होता है। बवासीर होने पर जिमीकंद का भुरता घी मिलाकर तीन चार ग्राम सेवन करने से लाभ होता है। बवई घास को हंडी में भरकर जला लेवे। उसके राख को तीन ग्राम की मात्रा से मट्ठा के साथ लेवे। दही चावल का पथ्य करने से खूनी बवासीर भी तीन दिन में आराम हो जाता है। बवासीर में गेंदे के पत्ती को पीसकर लुगदी बना ले, उसे गुद्दा में लगावे, ऊपर से लंगोट बाँध दे, बाँध ले। साथ ही दो तोले गेंदे पत्तों का रस निकालकर शहद मिलाकर चाटें। दही चावल का पथ्य करें। कमल का फूल, बेल की पत्ती, सौंफ तीनों को भिगाकर पीसकर मिश्री मिलाकर खाने से पैर के तलवे तलवों की जलन ठीक होती है। मसूर को पीसकर पैरों में लगाने से पैरों के तलवे के जलन में भी लाभ होता है। पैरों में जलन होने पर मुल्तानी मिट्टी को पैरों पर लेप करना चाहिए। शुद्ध घी सौ बार पानी में धोकर पानी में धोकर पैर के तलवों में लगाने से जलन शांति होती है। पालक की सब्ज़ी, गाजर, टमाटर अधिकाधिक खाने से खून की कमी दूर होती है। आंवला एवं हल्दी समान भाग घृत घृतकुमारी के रस से मिलाकर गोली बना लें। तीन चार गोली रोज खाने से खून की कमी दूर होगी। संतान प्राप्ति के लिए शिवलिंगी को लाकर एक फल के अंदर जितनी बीज हो उसे एक ही रंग के गाय के दूध में पीसकर ऋतु स्नान करने के दिन स्त्री ग्रह स्त्री ग्रहण करें। पुरुष की शुक्रकीट की वृद्धि के लिए गुलर का पका हुआ फल बीज सहित खूब खावे। सौंठ, पीपल, काली मिर्च बीस बीस ग्राम, लौंग, इलायची, जायफल, जायपत्री, तुलसी, दालचीनी दस दस ग्राम, इन सबको कूट पीसकर कपड़छान चूर्ण बनाकर रखे रहें। कैसा भी ज्वर हो इसके एक इसके एक चम्मच चूर्ण डेढ़ पाव पानी में पचास ग्राम गुड़ डालकर पकावे। चार छः उबाल आने के पश्चात उतार लेवे। छानकर इसे बारंबार पीवे, ज्वर ठीक होने लगता है। ऊपर कहे गए चूर्ण को चाय में डालकर पीने से चाय के, चाय से होने वाले दोष नष्ट, चाय से होने वाले दोष नष्ट हो जाते हैं। इसी चूर्ण के साथ दुगना कत्था, चौगुना सुपारी का चूर्ण रुचि अनुसार पीपर, पीपरमेंट मिलाकर पीपरमेंट मिलाकर खाने से श्रेष्ठ मुख शुद्धि होती है। साथ ही बीड़ी, सिगरेट, भाँग, गांजा, शराब आदि पीने की इच्छा घटती, घट जाती है। भुट्टा के बाल को जलाकर राख बना ले। दो ग्राम की मात्रा में शहद के साथ चाटने से उल्टी ठीक होती है। कैथ का कैथ का ढुकले ढुकले या खोटली को ठंडा पानी में मिलाकर घिसकर शक्कर के साथ पीने से उल्टी में लाभ होती है। नारियल खोटली को ठंडे पानी में घिसकर शहद के साथ चाटने में चाटने में उल्टी एवं उबगाई उबगा, उबकाई दोनों में लाभ होता है। उल्टी एवं उबकाई में नींबू को काटकर जीरा एवं सेंधा नमक डालकर हल्का गरम कर ले, उसे चूसने से दोनों में लाभ होता है। गर्भावस्था की उल्टी में शहद और नींबू का रस मिलाकर लेने से लाभ मिलता है। मयूर के पंख की चंद्रिका अथवा उसके बाल को करछुली में रखकर गरम करें, कर राख बना ले। उंगलियों में हल्के शहद लगाकर करछुली को थोड़ा थोड़ा छू छू कर चाटना चाहिए। इस तरह थोड़ी थोड़ी देर में चाटते रहने से हिचकी एवं कुकर खांसी दोनों में लाभ होता है। Thank you.